तोडी एस्ट्वयंड, I am KP sir. Today we are going to start chapter 5 fraction. तोडी एस्ट्वयंड, हम आज स्टार्ट करना है fraction. तोडी एस्ट्वयंड, fraction में हमें क्या करना है? ठीक है, fraction में जैसे मैं आपको बदाता हूं, fraction क्या है? जिसे suppose, मैंने एक rectangle लिया, इस rectangle को जो है, four part में divide करते हैं. कि फूर पार्ट में डिवाइड करके थ्री पार्ट को मैंने सेट कर दिया कितने पार्ट को सेट कर दिया थ्री पार्ट को ठीक है तो अगर जो थ्री पार्ट को मैंने क्या कर दिया सेट कर दिया ठीक है और आपसे कोशन में पूल पूशे कि जो थ्री पार्ट को सेट किया उस वान टू टूटल पाट है वो डिनाम्हेटर में और यह वह यह तहीं है अब सब्सक्रेट लिया इस जञ जो है एक इस शरकील को वान टू तू त्री प्वाइब सेवन एट पार्ट में डिवाइब करने के बाद जो है मैंने 5 पार्ट को सेट कर दिया तीन हो जाएगा 5.8 इसका फ्रेक्शन कर जाएगा 5.8 ठीक है अब देखिए अब जो यह 5 है इसको हम बोलते हैं जो नमबर होता है जो नीचन नमबर होता है वो दिनामिनेटर होता है ठीक है अब देखिए अब आपका जो है एक्सरसाइज 5.1 स्टार्ट होता है एक्सरसाइज 5.1 एक्सरसाइज 5.1 तो एक्सरसाइज 5.1 में क्या है इसको आपनोट करें आपको थरी सेगन का टाइम देरा एक्सरसाइज 5.1 तो एक्सरसाइज 5.1 तो एक्सरसाइज 5.1 तो एक्सरसाइज 5.1 में क्योश्चन नमबर आपका वन जो हो जाएगा सेम इसी तरीके से कोश्चन है जो मैंने आपको बताया है कोश्चन नमबर 2 भी हो जाएक कोश्चन नमबर 3 कोश्चन नमबर 3 है राइट दफॉरी निमेर फस्ट वन इस डन फॉर यू एक आपके लिए दिया हो रहा है सेवें टेंथ का मतलब यह होता है सेवन निमेरेटर में और टेंथ का मतलब दिनामेटर में थार्ड दिया है इसको हम लिख सकते हैं तो थार्ड क्या लिख सकते हैं तू थार्ड सेकेंड जैसे दिया है वंवाइए इसको लिख सेकने हैं वान एट वान एट्थ वान एड़ तृट जैसे नहीं उताँ हम फाल्स सेट अध्र फोर्ट पाईप सेवन शेथ एक नाइन तैं तरीकर से टिए कर टिए स्टर्ट आ ह से हम राइट जार सकते हैं तो अब यह आपका कुश्चन नमर्ट त्री और तो डियस्ट इसका आप नोट कर लें कि अब कुश्चन नमर्फ और लास को बताते हैं आपका जैसे वान तो त्री फोर आप जो है फास्ट सेकेंड थार्ट फॉर्ट फिप्ट सिक्स्ट नाइट तक राइट कर सकते हैं तो ठीक है आप कुश्चन नमर्फ खुद कर सकते हों